जी हाँ दोस्तों, बहुत बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है। बिहार विशेष विद्यालय अध्यापक पात्रता परीक्षा यानी कि BSSTET का एग्जाम होने वाला है 2023 का। अब इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि क्या पात, पात्रता है इस एग्ज़ाम को देने के लिए और कौन से कैंडिडेट दे सकते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम लोग कि ये किस क्लास के लिए है। तो ये कक्षा एक से पाँचवीं तक के लिए पाँच हज़ार पाँच सौ चौंतीस पदों के लिए ये निकाला गया है और कक्षा से छः से आठ के लिए सत्रह सौ पैंतालीस पद सृजित किए गए हैं इसका। ठीक है, अब बात कर लेते हैं कि किस वेबसाइट पे इसको जाके भरना है। तो यहाँ पे आपका वेबसाइट है, इसका लिंक हम दे देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी, वहाँ से भी आप जाके फॉर्म को भर सकते हैं। अब क्या डेट होगा इस फॉर्म को फिल करने का, तो ये डेट होगा आपका 2 दिसंबर 2023 से 22 दिसंबर 2023 तक। इसको ऑनलाइन माध्यम से ही भरना है, ऑनलाइन माध्यम से। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं, इसका देख लेते हैं कि कौन इसको भर सकता है। तो भारत का नागरिक होना चाहिए इसको भरने के लिए सबसे पहले। अब ये दो दो तरीके से होगा एग्जाम, एक एक होगा वन से फाइव और एक होगा छः से एट, छः से आठ के लिए। और एक होगा वैसे भी कैंडिडेट होंगे जो प्रथम और द्वितीय दोनों पत्र भरेंगे, यानी कि वर्ग एक से आठ के लिए दो स्तर के लिए भरेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं प्रथम पत्र के लिए कौन-कौन से सब्जेक्ट होंगे और उसका अंक क्या होगा। तो पहला होगा आपका बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र, तीस नंबर का होगा ये क्वेश्चन और तीस प्रश्न भी होंगे इसमें। दूसरा होगा भाषा एक, जिसमें अनिवार्य हिंदी, उर्दू, बांग्ला में से कोई भी एक, ठीक है, ये भी होगा तीस अंक का, तीस प्रश्न। इसके बाद भाषा दो, इसमें अनिवार्य इंग्लिश होगा, तीस प्रश्न होंगे और तीस अंक भी रहेगा। इसके बाद आता है गणित, तीस प्रश्न तीस अंक। इसके बाद पर्यावरण अध्ययन यानी इन्वायरमेंटल स्टडीज, तीस क्वेश्चन तीस अंक। तो कुल मिला के 150 क्वेश्चन हो जाते हैं। आपका टाइम रहेगा 150 मिनट भी रहेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग द्वितीय पत्र के बारे में हम लोग देख लेते हैं, यानी कि सिक्स टू एट, ये वैसे कैंडिडेट के लिए जो सिक्स टू एट के लिए भरना चाहते हैं। तो बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र तीस नंबर का होगा, तीस क्वेश्चन होगा। दूसरा हो जाएगा आपका भाषा एक, अनिवार्य रूप से हिंदी, उर्दू, बांग्ला में से कोई भी एक, तीस प्रश्न रहेगा, तीस अंक रहेगा। इसके बाद आ जाता है आपका भाषा दो में अनिवार्य रूप से हिंदी, उर्दू, इनमें से कोई भी एक जो कि आप छोड़ चुके हैं भाषा एक में, जैसे अंग्रेजी आप ले लें या उर्दू ले लें, कोई भी एक ले लेना है, तीस क्वेश्चन तीस अंक। और इसके बाद गणित एवं विज्ञान अथवा सामाजिक विज्ञान, इनमें से गणित और साथ ही साथ या तो विज्ञान या तो सामाजिक विज्ञान इसमें रहेगा 60 क्वेश्चन 60 नंबर। इसका भी टोटल होगा डेढ़ सौ नंबर और कुल टाइम रहेगा आपके पास डेढ़ सौ मिनट। ठीक है, अब आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब कई बार कुछ कैंडिडेट होंगे कि एक से पाँच तक के लिए फॉर्म भरेंगे, कुछ कैंडिडेट होंगे सिक्स टू एट के लिए भरेंगे और कुछ होंगे वन टू एट भरेंगे। परीक्षा का पैटर्न हम लोगों ने देख लिया कि ये एमसीक्यू यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा जिसमें बहु विकल्प रहेगा। 150 मिनट रहेगा आपके पास यानी कि दो घंटा 30 मिनट। सीबीटी होगा यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा आपका। अब देख लेते हैं हम लोग कि कितना मार्क्स लाना है। अगर आप सामान्य श्रेणी से आते हैं तो 50 मार्क्स, 50 परसेंट अंक चाहिए, 50 मार्क्स नहीं, 50 परसेंट अंक यानी कि 75 नंबर आपको चाहिए। पिछड़ा वर्ग यानी कि बीसी में आते हैं तो 45.5 परसेंट अंक चाहिए, यानी कि आपको लगभग लगभग उनहत्तर नंबर चाहिए, 69 मार्क्स। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति से अगर आते हैं 40 परसेंट यानी कि आपको चाहिए छियासठ नंबर, 60 नंबर। इसके बाद आ जाते हैं अनुसूचित जाति अत्यंत पिछड़ा वर्ग, इसको चाहिए आपको सिक्सटी सेवन मार्क्स। महिला के लिए चाहिए आपको 60 मार्क्स। इसके बाद अनिवार्य अर्हता क्या है तो भारत का नागरिक होना चाहिए सबसे पहले। इसके बाद आपको मिनिमम कट ऑफ को पार करना होगा। मिनिमम कट ऑफ जो कि एक तारीख एक अगस्त को दिया गया है, इसको पार करना है आपको। न्यूनतम आयु आवेदक का 18 वर्ष होना चाहिए और अनारक्षित पुरुष है तो उसको सैंतीस वर्ष और अत्यंत पिछड़ा वर्ग इन सब के केस में 40 वर्ष। तो ये यहाँ पे पढ़ सकते हैं आप लोग जो भी अर्हता है। इसके बाद हम लोग शैक्षणिक योग्यता पे आ जाते हैं। तो न्यूनतम 50 प्रतिशत मार्क्स के साथ आपको उच्चतर माध्यमिक इसको पास करना होगा किसी भी भारतीय पुनर्वास परिषद से। वन टू फाइव के लिए आप बिहार राज्य मदरसा शिक्षा बोर्ड, मौलाना मजहरुल हक अरबी एवं फारसी विश्वविद्यालय से भी आप लोग कर सकते हैं। एक से पाँच के लिए 50 प्रतिशत अंकों के साथ बांग्ला में उत्तीर्ण हो वो भी भर सकता है इस फॉर्म को। इसके बाद भारतीय पुनर्वास परिषद से मान्यता प्राप्त संस्था से डीएलएड सर्टिफिकेट, डिप्लोमा ये सब किए हुए हो। कक्षा छः से आठ के लिए देख लेते हैं हम लोग तो न्यूनतम 50 प्रतिशत मार्क्स के साथ आपको विश्वविद्यालय किसी भी श्रेणी में स्नातक पास करना होगा और आपके पास सी आर आर नंबर होना चाहिए। इसके बाद हम लोग देख लेते हैं आगे।
पेपर एक और पेपर दो में आपको सारा चाहिए इसका निर्गत प्रमाण पत्र लाइफ टाइम के लिए वैलिड है। अगर कोई भी एक बार पास कर गई है तो लाइफ टाइम वैलिड होगा, जब भी आपके पास आएगा वैकेंसी तब ये मान्य होगा। इसके बाद बात कर लेते हैं हम लोग कितना शुल्क लगेगा। तो अगर आप पेपर वन या पेपर टू दोनों में से एक भरते हैं, मतलब कोई भी एक वन टू फाइव या सिक्स टू एट, तो आपको लगेगा पैसा साढ़े नौ सौ रुपया लगेगा। अगर आप भरते हैं पेपर एक और पेपर दो दोनों तो चौदह सौ चालीस रुपया लगेगा। अगर आप किस श्रेणी में आते हैं तो जनरल में आते हैं, ई डब्ल्यू एस में आते हैं, B C, E B C किसी भी श्रेणी में आते हैं तो आपको पेपर वन के लिए चाहिए नौ सौ नौ सौ पचास और पेपर टू के लिए चाहिए चौदह सौ चालीस रुपया। इसके बाद अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, इन सबसे आते हैं तो नौ सौ, सात सौ साठ रुपया चाहिए और पेपर टू और वन दोनों अगर भरते हैं तो ग्यारह सौ चालीस। ये पेपर आपका बहुत सारे बहुत सारे सीटिंग में होगा, यानी पालियों में होगा, अलग-अलग डेट भी होगा, इसलिए नॉर्मलाइजेशन होगा, यहाँ पे सीबीटी लगेगा। इसके बाद हम लोग देख लेते हैं रॉ स्कोर जनरेट होगा आपका। परीक्षा की अवधि दो घंटा तीस मिनट की होगी। फॉर्म भरने के लिए डिस्क्रिप्शन में दे ही देंगे आपको। और इसके बाद आगे हम लोग बढ़ते हैं। सबसे पहले रजिस्टर कर लेना है, इस पे जाके लॉगिन करके इस फॉर्म को भरना है, फिल करना है। आपके पास ये पूरा देख लीजिए आपका कैसा होना चाहिए, शुल्क का भुगतान कर देना। अब क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको चाहिए, तो मैट्रिक का डॉक्यूमेंट चाहिए, इसके बाद इंटर, स्नातक, बीएड ये सब किए हुए हैं आप, आप तो जाति निवास आय ये सब एनसीएल वगैरह बनवा लीजिएगा आप लोग। आरक्षण का दावा करना है। अगर महिलाओं का हम लोग बात कर लेते हैं, विवाहित महिलाएं हैं तो जाति अगर प्रमाण पत्र बनवाना है क्रीमी लेयर रहित तो वो उनके पिताजी के नाम पे होना चाहिए, पति के नाम पे नहीं होना चाहिए। ठीक है, जानकारी कैसा लगा बताइए आप लोग कमेंट बॉक्स।